Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 11.2 से क्वेश्चन नंबर 8 करेंगे। Triangle ABC is an isosceles with AB is equal to AC is equal to 7.5 centimetre. ये ट्रायंगल ABC देख रहे हैं आप, ये एक आइसोस्केलस ट्रायंगल है जहां पे AB और AC इन दोनों की लेंथ बराबर है 7.5 centimetre and BC is equal to 9 centimetre और BC की लेंथ 9 सेंटीमीटर है। The height AD from A to BC is 6 centimetre और BC के ऊपर A से हाइट पड़ रही है और ये जो हाइट है AD ये 6 सेंटीमीटर है। Find the area of triangle ABC। तो इस ट्रायंगल ABC का एरिया निकालिए। What will be the height from C to AB that is CE। और ये भी बताइए कि C से जब AB के ऊपर हाइट पड़ेगी जो CE है इसकी लेंथ कितनी होगी। चलिए दो चीजें पूछी हैं, हम पहले ट्रायंगल का एरिया निकाल लेते हैं। तो area of triangle ABC, triangle का फॉर्मूला होता है half into base into height. अब यहां पे आपको दो पेयर दे रखे हैं, एक तो बेस BC दे रखा है और AD height दे रखी है। एक आप AB base को और CE base को भी ले सकते हैं। तो मैं उन दो को लूंगा जहां पे मुझे बेस और हाइट दोनों दे रखी हो। यानी मेरा कहने का मतलब ये है उस बेस को मैं लूंगा जिसकी हाइट मुझे पता हो, और ऐसा बेस है BC, तो BC ये हो गया और हाइट इसकी AD हो गई, तो इनको मुझे लेना है। हाफ मैं लिख लेता हूं, half into BC into AD। Base BC लिया है तो AD इसकी हाइट हो गई है। वैल्यू पुट कर लेते हैं, हाफ का हाफ, BC है 9 सेंटीमीटर और AD है 6 सेंटीमीटर। सॉल्व करें तो 2 से 6 कट रहा है, 2 वन ज़ार टू, टू थ्री ज़ार सिक्स, मल्टीप्लाई किया नाइन थ्री ज़ार हो गया है twenty seven C M C M centimetre का स्क्वायर। तो एक चीज तो हमने निकाल ली है किस ट्रायंगल का एरिया 27 सेंटीमीटर स्क्वायर है। अभी हमें निकालना है ये जो CE length है ना, CE की लेंथ हमें बतानी है और CE पड़ रही है हाइट AB के ऊपर। तो इसी ट्रायंगल का एरिया हम अगर AB base को लें तो फिर CE height लेनी पड़ेगी, यानी हाफ AB और CE करेंगे तो एरिया ऑफ ट्रायंगल आ जाएगा, और एरिया ऑफ ट्रायंगल यही आएगा जो हमने अभी अभी निकाला है 27 सेंटीमीटर। क्यों, फिगर तो एक ही है ना। तो अब हम ये लिखेंगे now half into, अब मैं बेस AB को ले रहा हूं और AB पे जो हाइट है वो CE है, तो half A B into C E यानी हाफ बेस इंटू हाइट से हमें मिलेगा एरिया इसी ट्राइंगल का, वो हमें ऑलरेडी पीछे पता चल चुका है। बस ये बन गई है सिंपल सी इक्वेशन। इस इक्वेशन के अंदर आपको ए बी की वैल्यू पता है, वो पुट कर लेंगे। हाफ का हाफ हो गया और ए बी की जगह हम 7.5 लिखेंगे, ये हमें दे रखा है 7.5, और सी ई हमको फाइंड करना है, ये बराबर होगा 27 के। अब क्योंकि सी ई की वैल्यू निकालनी है तो सी ई को छोड़ देंगे हम लेफ्ट साइड में अकेला, और यहाँ 27 के पास तो चला जाएगा 2 ऊपर में, क्योंकि ये यहाँ डिवाइड में है तो यहाँ मल्टीप्लाई में चला जाएगा, और ये जो 7.5 है ये मल्टीप्लाई में है तो ये डिवाइड में चला जाएगा। बस अब इसे सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो सीई आ जाएगा। यहाँ पे मैं पहले क्या करता हूँ कि इस पॉइंट को ही हटा लेता हूँ, तो 27 into two as it is, और पॉइंट हटाऊंगा मैं तो ये 75 बन जाएगा। पॉइंट के बाद यहाँ आगे एक नंबर है तो ऊपर मैं 10 लगा दूंगा। ये पॉइंट हटाने का तरीका होता है, पॉइंट के बाद एक नंबर है ना तो 1 लगा के 0, अगर दो होते पॉइंट के बाद तो फिर 100 हो जाता। अब इन्हें काट लेते हैं, 27 और 75 इन दोनों में 3 के डिविजिबिलिटी का रूल अप्लाई हो रहा है, ये दोनों 3 से डिवाइड हो रहे हैं। इसे 3 से डिवाइड करूंगा 25 आएगा, इसे 3 से डिवाइड करूंगा तो 3 नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन होता है। अब 25 और 10 ये दोनों के दोनों 5 से कट रहे हैं, ये 5 5 ज़ा ट्वेंटी फाइव होता है, ये 5 टू ज़ा टेन होता है। अब ऊपर 9 2 2 है, ये 5 से नहीं कटते हैं तो सीधा ऊपर ऊपर मल्टीप्लाई कर लेते हैं, नाइन टू ज़ा एटीन, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, तो ऊपर आएगा 36 और नीचे है ये 5। फर्दर इसे डिवाइड कर लेते हैं, एग्जैक्ट आंसर आ जाएगा। तो 36 को 5 से डिवाइड करेंगे तो 5 सेवन ज़ार होता है 35 और माइनस करके 1 आया तो पॉइंट लगा के यहाँ 0 लगा लिया और 5 टू ज़ार होता है 10, तो 7.2 आ गया है, 7.2 सेंटीमीटर। तो सीई की जो लेंथ है वो 7.2 सेंटीमीटर होगी। दोनों चीजें निकाल ली हमने, क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।